सीवान में जैसे जैसे चुनाव ने दीका रहा है चुनावी रंजिस में अपरादी घटनाएं बर्ती जा रही है ताजा मामलास सिवान के मुफसिल थाना च्छेतर के मीरापूर गाउं का है जहां पराधियों ने एक युवक को गोली मार कर गंभीर रूप से घायल कर दिया है युवक की पहचान मीरापूर गाउं निवासी अफ्ताब आलम के पुत्र तन्वीर आलम के रूप में हुई है प्रात जनकारी के अनुसार तन्वीर को रामपूर काली मंदिर के पास बाइक सवार दो अज्यात अपराधी गोली मार कर फरार हो गए गोली तन्वीर के दाए हाथ में लगी है घटना की सूचना पर पहुँचे अस्थानिये लोगों ने तन्वीर को सदर अस्पताल सीवान में भरती करवाया जहां समाज से भी सरिन्वास जादों ने प्राधमी लाज के बाद युग को बिखतर इलाज के लिए पटना रेफर करा दिया है वहीं सूतरों की माने तो ये घटना चुनावी रंजिस की बताए जा रही है बतादे कि पूर से ही तन्वीर आलम को धम की मिल रही थी घटना की सूचना पर पहुँचे मुसफिल थाना पोलिस मामले की जाच में जुट गई है